Dhirendra krishna Shastri का नागपुर में रेशिमबाग रेशिमबाग ग्राउंड में दिनांक पाँच तारीख से लेकर तो तेरह तारीख तक श्री राम कथा का आयोजन था, लेकिन उसी दरमियान सात और आठ तारीख को दिव्य दरबार और प्रेत दरबार था। अखिल भारतीय अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के तरफ से दिव्य दरबार और प्रेत दरबार को आक्षेप किया गया। उसके बाद में शिकायत दर्ज की पुलिस में। उस शिकायत का क्या हुआ है हम जानते हैं। हमारे साथ में shyam manav जी है जो सह अध्यक्ष है जादू टोना विरोधी का कायदा के। सर, क्या आप बताओगे कि अभी क्या स्थिति है जो आपने शिकायत दर्ज की थी?
जो शिकायत दर्ज की थी वो क्राइम एसीपी की तरफ की थी। उन्होंने अपना काम पूरा किया, बहुत मेहनत से सब तैयार किया और फिर ये केस बड़ी होने के कारण, इसमें पॉलिटिकल लोग भी इन्वॉल्व होने के कारण ये केस अभी आगे गई है। यानी वो उनके तरफ से डीसीपी जाएगी, डीसीपी से लेकर वो एडिशनल सीपी तक जाएगी, फिर सीपी तक जाएंगी और फिर सीपी जब सैंक्शन देंगे तब फिर ये एक्शन ली जाएगी। मैं भी उनको समय देना चाहता हूँ। महाराज तो भाग कर गए ही हैं। अभी दो चार दिन पहले एफआईआर दाखिल हो और उनको अरेस्ट हो या फिर पंद्रह दिन बाद हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। इसलिए उनको चाहिए उतना समय वो ले, लेकिन अपना काम करे कि तो ये कानून तो मैंडेटरी है, एफआईआर तो दाखिल होनी है, एक्शन तो होनी है, दूसरा कोई पर्याय तो है नहीं।
सर, किस तरह की पोल खोल की जाएंगी है? इसके पहले भी आपने किसी महाराज की की होंगी, तो ये कितने घंटे का सेशन रहेगा और किस तरह का इसका इन, पोल खोल किया जाएगा?
हमारी पोलखोल सभाएं बहुत मशहूर है। जब हम पोलखोल सभा लेते हैं तो बहुत विस्तार से उस बाबा की सभी कारीगरियां उजागर करते हैं। तो ये बाबा किस ढंग से लोगों को ठगते हैं, क्या प्रकार है, क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है, ये सभी जानकारी हम लोगों के सामने रखेंगे। और केवल यहाँ तक बात नहीं, नागपुर ये पोलखोल शहर है, इस शहर में बड़े-बड़े बाबा एक्सपोज किए। शकुंतला देवी को किस ढंग से एक्सपोज किया गया था। शकुंतला देवी कहती थी, God can tell correct fortune so can Shakuntala Devi. यानी इतना करेक्ट फॉर्चून बताने वाली शकुंतला देवी, क्यों उसको भागना पड़ा नागपुर छोड़कर। दूसरे आए एक बहुत बड़े बाबा, पायलट बाबा। पायलट बाबा हमारे बीच में जो पत्रकार भवन के बाजू में ग्राउंड है, यशवंत स्टेडियम है, उस ग्राउंड पे दस बाय दस का गड्ढा खोदकर उसमें बैठे थे बहत्तर घंटों के लिए। और उनका दावा था कि वो जब मेडिटेशन में जाते हैं उनको प्राणवायु की आवश्यकता नहीं होती है। बाद में उनको आह्वान दिया गया, मैंने ही आह्वान दिया था कि आप फिर एक कांच के घर में बैठ के दिखाओ जिसमें हम प्राणवायु नहीं रखेंगे। बाबा ने आह्वान स्वीकारा, लेकिन उस दिन वो आए नहीं नागपुर में। तो वो भी बहुत किस्सा मशहूर है, पाँच हजार से ज़्यादा लोगों के सामने ये सब बात हो चुकी है, तो डेफिनेटली वो भी उनके हम लोगों के सामने रखेंगे। सुंदरदास महाराज ये दीक्षा देते थे और दीक्षा के नाम पर स्त्रियों का भोग लेते थे। वो जाहिर तरीके से कहते थे कि 10 मार्ग से स्त्रियों को मोक्ष मिलता है, पुरुषों को 9 मार्ग से मिलता है और 10वां मार्ग होता है गुरु के साथ, यानी उनके साथ में संबंध बनाना। तो ये महाराज किस ढंग से स्त्रियों को ठगता था, पुरुषों को भी इसकी जानकारी नहीं होती थी। ये सभी किस्सा रखेंगे। उसको नागपुर से भगाया गया। दबंग महाराज था, राजस्थान के तब के डीजी उनके सगे भाई थे, ये खुद मिलिट्री में बड़े अफसर थे और बहुत लोग उनको डरते थे, लेकिन नागपुर से उनको भागना पड़ा। फिर यहाँ 4 फॉरेनर्स और एक भारतीय मिशनरी, ऐसे 5 मिशनरी आए थे। चंगाई सभा उन्होंने आयोजित की थी। ये चंगाई सभा में अंधा देखने लगेगा, बहरा सुनने लगेगा, लंगड़ा चलने लगेगा। फिर नागपुर ने उनको कैसे भगाया, जेल के अंदर किया, ये आपको जानकारी हम देंगे। नागपुर के कामठी में मस्जिद में एक चांद तारा चमक रहा था, उसके चमत्कार के बारे में भी जानकारी देंगे। तो ये जो जो बड़े पैमाने पर पोलखोल हुए हैं, और ये पोलखोल शहर नागपुर क्यों कहा जाता है, ये तो बातों, बात लोगों के सामने रखेंगे ही, लेकिन इसके पीछे का साइंस क्या है, क्यों लोग ठगे जाते हैं, इसके कारण भी लोगों के सामने रखे जाएंगे, ताकि जो महाराज पर विश्वास रखने वाले भक्त हो वो विचार कर सके और अपने आप में बदलाव ला सके। इस ढंग का वो कार्यक्रम होगा। अ, हमने अब एक सभा का आयोजन किया है, उसकी भी मैं आपको जानकारी दूंगा। अ, अखिल भारतीय अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति का 30 लाख का आह्वान स्वीकारे बिना धीरेन्द्र महाराज नागपुर से क्यों भागे, आइए दिव्य शक्ति की पोलखोल सुनिए। ये जाहिर सभा है, इसमें मैं बोलने वाला हूँ, हिंदी में बोलने वाला हूँ। इस सभा के अध्यक्ष शरद पाटिल रहने वाले हैं और ये 18 जनवरी को शाम को 6 बजे सुरेश भट्ट सभागृह में रेशिम बाग में ही ये सभा होने वाली है। तो मैं आप सभी से, जो जो लोग सुन रहे हैं उन सभी से आह्वान करूंगा कि ये सभा के लिए अवश्य आइए, अपना सहभाग भी आप वहाँ पर आकर हमारे सामने जाहिर कीजिए। और सबसे बड़ी महत्व की बात होगी कि जिन लोगों के मन में थोड़ा बहुत अंधविश्वास के बजाय मैं कहूँगा महाराज के प्रति विश्वास बाकी है, वो लोग डेलिबरेटली आए, देखें कि ये महाराज कैसे लोगों को ठगते हैं। उनके सभी ठगने के प्रकार मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। विस्तार से ये सभा होगी और जो लोग धीरेन्द्र महाराज को एक्सपोज करने को सपोर्ट करना चाहते हैं वे भी आए। जो लोग धीरेन्द्र महाराज पर विश्वास रखते हैं, उनकी दिव्य शक्तियों पर विश्वास रखते हैं, वो भी समझने के लिए इन सभा में आए और अपने आप को ठीक ढंग से जांच परख ले। यही आह्वान इस बहाने मैं आपसे करूंगा।
कॅमेरा पर्सन अजित जोगीसह मी सुदर्शन बागडे, News Nagpur.